नमस्कार, आप देख रहे हैं next9awaz, मैं हूं आपके साथ सिराज। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है। हम आपको बता दें कि सिक्किम में मंगलवार देर रात करीब डेढ़ बजे बादल फटने की घटना से अब तक चौदह लोगों की मौत की पुष्टि हो चुकी है, जबकि 26 लोग घायल बताए जा रहे हैं। अभी भी 102 लोग लापता हैं, जिनमें सेना के 22 जवान भी शामिल हैं। पाक्योंग के डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट ताशी चोपेल ने सभी जवानों की मौत की आशंका जताई है। अभी भी हालांकि आधिकारिक पुष्टि होना बाकी है। सिक्किम में 3000 पर्यटक अभी भी फंसे हुए हैं। बिजली गुल है। सैकड़ों गांव मुख्य मार्गों से कट चुके हैं। कुछ इलाकों में केवल दो घंटों में 15 इंच तक बारिश दर्ज की गई है। सिक्किम के तिखचू, सिंगटम और रांगपो शहर जलमग्न हो चुके हैं। बाढ़ की वजह से सिक्किम को देश से जोड़ने वाला हाईवे, नेशनल हाईवे दस भी बह चुका है। राज्य सरकार ने इस घटना को आपदा घोषित कर दिया है। बादल फटने की वजह से पश्चिम बंगाल के कलिम्पोंग में भी बाढ़ जैसे हालात हो गए हैं। राज्य के मुख्य सचिव एच के द्विवेदी ने बताया, तीस्ता बैराज से तीन शव बरामद किए गए हैं। उनकी अभी भी आधिकारिक जो है पुष्टि नहीं हो पाई है। उधर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सिक्किम के हालात जानने के लिए मुख्यमंत्री प्रेम सिंह तमांग से बातचीत की, उन्हें हर संभव मदद देने का आश्वासन दिया। सिक्किम को देश से जोड़ने वाला हाईवे, नेशनल हाईवे दस हाईवे टूट चुका है। एनडीआरएफ की टीम ने सिंगतम से सात लोगों को बचाया। यहां दस से बारह फीट तक मलबा भरा है। लोगों के घरों में, घरों के ग्राउंड फ्लोर में पानी और मलबा भर चुका है। वैज्ञानिक, वैज्ञानिकों ने आशंका जताया है कि नेपाल में आए भूकंप से सिक्किम की लोहसंग झील टूटी, उसका दायरा एक तिहाई रह गया। जब बादल फटा तो झील का दायरा कम होने से वह इतना पानी रोक नहीं पाई। इससे तीस्ता नदी में बाढ़ आ गई। तीस्ता नदी का जल स्तर पंद्रह से बीस फीट तक बढ़ गया। इसके बाद नदी से लगे इलाकों में पानी भर गया। नदी से लगे इलाकों में भी आर्मी कैंप था जो बाढ़ में बह गया। अब यहाँ खड़ी इकतालीस गाड़ियां डूब चुकी हैं। एनडीआरएफ ने सिंग, सिक्किम के सिंगतम से सात लोगों को बचाया। यहाँ बादल फटने की वजह से बाढ़ जैसे हालात पैदा हो चुके हैं। एनडीआरएफ की टीम, एक टीम भी गंगटोक में है और दो टीम पश्चिम बंगाल के सिक्किम से सटे इलाके में तैनात है। फिलहाल देखना ये होगा कि इस प्राकृतिक आपदा से सिक्किम को कैसे बचाया जाता है, प्रधानमंत्री क्या एक्शन लेते हैं और क्या मदद करते हैं। आप देखते रहिए next9awaz.